वॉट मॉरिंग स्टुडेंट्स आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में जैसा कि आप सभी को पता है कि स्लोक्स मदलब नयाय निगमन के हम पार्ट 2 कंप्टीट कर चुके हैं जिसमें मैंने डे1 आपको सम् और उल वाली कोश्चिन कर आई थे डे2 हमने इदर वाली है तो जैसे कि मैंने आप सभी को बता है कि डे वाइडे मैं आपको न्यू प्रेट्र पढ़ाऊंगा तो आज में स्टार्ट करेंगे इसको पार्ट है ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं लेट्स क्रैक्ट यूपी ऐसी सी यह थी इंडिया इस लेंडिया प्लेटफॉर्म और यह आप सभी जानते हैं वे हैं आपकी अपनी अनकेडमी ठीक है बहिए तो चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए मेरे बारे में लगवाग सभी स्टूर्ट जानते हैं मैं अपंका जगरवाल आपका रीजनिंग गुरू लास्ट नाइन ये से पढ़ा रहा हूं फॉर्बान घेन शेयर जरूब करें, क्यора जितना आप चेयर चौंड़ा करेंगे जूड़ा ठीक है यविंडि आपने अभी तक प्लस- याइक्वानिक मां subscription नहीं लिया है तो भाई जिए जल्दी से plus से iconic मां subscription लीजिए यदि आपको पता है कि new selection without subscription यदि आप subscription नहीं लेते हैं तो selection से कहीं न दो ही थोड़ा साथ पीछे हो जाएंगे छूट जाएंगे reason कहा है जो student हमारे top educator से पढ़ रहे हैं उनको किसी भी question उनको कम time में solve करने का method पता है उनको gs में basic terminology पता है ठीक है बही है तो benefit कि रहेगा उसका daily life classes मिलेंगी आपको life test मिलेगा unlimited access मिलेगा और sex course रहेगा मतलब pre plus means plus mock interview इन सभी की preparation बही है एक ही subscription में रहेगी ठीक है चलिए आप देखते हैं आप plus में जुड़ते हैं तो plus में मारी fee से 49,500 वन एर की वन एर की fee से 72,000 और 3 एर की fee से 90,000 बटेदी आप मेरे साथ जुड़ते हैं तो आपको apply करना होगा पी जिरो है जब आप पी जिरो में apply करेंगे तो यह fee सा आपकी बिल्कुर 10% से less हो जाएगी फिर आपकी में एर की fee से 44,550 वन एर की लिए 64,800 वन एर की लिए 81,000 ठीक है तो देखते हैं आइकोनिक में benefit क्या रहेगा दिए आप आइकोनिक में चुड़ते हैं तो personal coach मिरेगा daily means के coach analysis के practice रहेगी steady plan रहेगा और personalized feedback रहेगा यहाँ पर जो आपकी fee से वह है 69,500 2-year की fee से 1,7,000 और 3-year की fee से 1,41,000 बट आपको दिहान लखना है कि दिए आप मेरे साथ जुड़ेंगे तो आपको 10% का off मिलेगा प्लस मेरी guidance रहेगी जो pre plus mains plus MI तक रहेगी ठीक है उसका benefit कराएगा आपको 10% का off यदी आपको लेना है तो आपको apply करना होगा पीए जो बन ताकि आपको additional discount बले और मेरे को motivation मिले कि कितने student मेरे द्वारा जुड रहे है ठीक है देखिए यदि आपने अभी तक unacademy learning app डाउनलोड नहीं करी है तो बहिए जल्दी स unacademy learning app डाउनलोड कर लीजे क्योंकि आप सभी को पता है कि मैं यानि पंकाइस अगरवाल आपका reasoning गुरू Monday to Friday daily 4 to 5 p.m. इस पे हमने डी आई का पार्ट स्टार्ट कर दिया है पहले हमने इसमें comprehension कंप्लीट करा हम इसमें यह पढ़ रहा है ठीक है चलिए देखिए नियू यह आपका resolution क्या होना चाहिए 2021-2023 यह आपको ही selection दिलाएंगे ठीक है चलिए उसी को ध्यान में रेक्त हुए 4th of January तथा 11th of January से हमारी new batch start हो चुके है अब देखिए यदि आप UPSC CSC optional में जाते हैं प्लस UPSC CSC GS का iconic लेते हैं तो उसमें जो आपकी फीस रहेगी वह 88,000 705 रहेगी वन यह की फीस रहेगी वर लेक 31,000 और 3 यह की फीस रहेगी वर लेक 67,000 पड़ेदी आप मेरे साथ जोड़ेंगे आप सब्सक्रिप्शन की सोच रहे है तो आप भहिया उसमें iconic सब्सक्रिप्शन ही लीजिए उसका benefit क्या रहेगा personal coach मिलेगा means की test series रहेगी study planner रहेगा booster sessions रहेंगे और आपको daily workshop मिलेगे और आपकी answer writing daily course है और daily content आपकी speed को बढ़ाएगा ठीक है चलिए देखे यह हमारी special class यह daily 425 चलिए यहाँ पर हमने डी आई स्टार्ट कर दिया है डी आई हमारा 425 रहता है special class में daily Monday to Friday हमारी class रहती है तो आप हमारी special class से जरूल जुड़ें कुछ न कुछ आपको नहीं सीखने को मिलेगा और देखे जैसा कि आप से भी जानते हैं कि हमारा telegram group से यह आप जुड़ते हैं जो है जुड़े हैं सबसे पहले session को like and share कर दीजिए थाकि हम आपके class continue कर सकें ठीक है चलिए देखे भाई यह मैंने आपको पताया थे कि type 4 थे हमारे some वाले questions मैंने आपको करा दीए थे कुछ का मतलब होता है some सभी का मतलब होता है all आज हम no one वाले question करेंगे no a is b no a c वाले और तो 10 हमारा जो कल की class रहेगी वो रहेगी some हमने वाले question पर जिनको हम कहते है possibility परा दे ठीक है तो चलिए आज का हम type 3 देख लेते हैं क्या कहना भाया बढ़ा ही basic size सभी a b हैं इसके लिए मैं जल्दी से graph बना लेता हूं सभी a b हैं अब कोई b c नहीं है अभी तक हमने यह वाला question नहीं क अब वो उह किया रहा है कि कुछ छी Bell नई अब ध्यान सरे डिखिया कोई b c नहीं तो कुछ c अगे उसने भोलास कि एन है अबदए कि उस्कों से लिख सकते हैं कि कोई C B नहीं है या सभी C B नहीं है दौनों का एक ही मतलब होगा तो सभी C भी नहीं है ये भी क्या होगा? सत्ते होगा अब वो एक करा है कि कुछ B C है जब इन दौनों में nos का relation आगया तो sum का relation कभी नहीं बनेगा तो 5 वाँ क्या हो जाएगा आपका गलत हो जाएगा आगे किया रहा सभी भी ए है यह हमारा simple वाला केस चल्डा है जो मैंने आपको पहले बढ़ाया था यह भी गलत हो जाएगा अब आगे उसने बोला कोई C B नहीं है ठीक है अब देखिए जैसा कि मैंने आपको पता था कोई C B नहीं है ये भी सकते होगा और सभी C नहीं ये भी सकते होगा क्योंको उसने पहले ही बूल दिया कि कोई B C नहीं है या कि कोई B No B is C इसका मतलब ग्राफ क्या बनेगा ये दोनों अलगला हो गई तो हम रिवर्ट्स में ये भी भूल सकते है कि नो C is B ठीक है अब वो यही कह रहा है कि 7 वाला क्या कह रहा है कोई C B नहीं है तो 7 वाला भी क्या होगा अब क्लियर टू होगा ठीक है लास्ट वाला वो लाफ उसने कोई C A नहीं है अब देखिए B का C C No Correlation है B का C C No Correlation है तो C का A C B No Correlation होगा क्योंको A B का उपवाग है क्योंको A B का सबसेट है तो हम बोल सकते हैं कि कोई C A नहीं है ये भी क्या होगा सत्य होगा समझ में आ गया नेगेटिव वाले में नेगेटिव वाला सत्य होता है ठीक है अगर वो C की A से बात करेगा तो अब देखें यहाँ पर क्या गह रहा है कि कुछ B A है इसमें तो C का Relation ही नहीं गया है केवल वो इसकी बात कर रहा है कुछ B A है तो इस ग्राफ के सब C वाला सत्य होगा ठीक है तो टाइप 3 का ये बेसिक था ये आप सभी की लगबग समझ में आ गया होगा एक बार मैं फि लेट जोड़े हो थोड़ा दो मिनिट देख लीजेगा पहला गया कोई भी कुछ भी है तो यह तो सेम केस आगया आउटसाइट से इंसाइड आएंगे तो सकते हो जाएगा और हाँ मैं आपको ये बात बताने वाला था तो डेवान हमने क्लास करी थी उसमें जो कोशन नमर हां तो मैंने का आपको ये मैं बता देता हूं क्योंकि एक में फिट से बनाया लेतने ग्राफ रिज हो गया सभी ए बी है और कोई भी सी नहीं है ये इसका ग्राफ बनेगा क्रॉस कर लीजे नो का रिलेशन है ठीक है मैंने इसलिए वह आपको बता दी कि को मेरे को मैं वर्य नहीं है अभी कह रहा है सभी सी भी नहीं है ये भी सत्त है आपका अगे रहा है कुछ भी सी है ये गलत हो जाएगा इसका कोई रिलेशन नहीं बनेगा और सभी भी ये है ये भी गलत हो जाएगा कुछ भी सी है गलत हो गया नो का रिलेशन है कैंसल हो जाएगा और सभी ये यह बताया थे यह हम लेदेगा इसमें आपका केवल 5 और 6 गलत होगा बाकी सभी सही होगे नेगेटिब में नेगेटिब वाला सही होगा और जो 1 वाला है वो इसलिए सही होगा वो आपका कुछ भी से 1 अपार्ट आगया ठीक है बहिए चलिए हम अब प्रिशन स्टार्ट करते हैं मैंने आपको बेसिक बता दिया चलिए दो मिनट का समय देता हूँ जल्दी से ग्राफ बना लीजे इसका सभी लाल पीले हैं कोई पीला काला नहीं है ठीक है लाल पीले आगए कोई दिक्कत नहीं है यहाँ बार के व यलो ही रहेगा पीले हो या पीला हो ठीक है इसलिए मैंने बता दिया है क्योंकि कुछ इस्टूट्ट बोलेंगे से पीले और पीला मैं अंतर हो गया कहा है नहीं अंतर नहीं है वो से मैं आप उसको वाई लिख लीजे ठीक है तो जल्दी से कोशन नमर फस्ट का ग्राफ ड पीले हैं तो सभी लाल इसको लाल लिख लेते हैं अब लाल का मतलब रैड है अब लाल का मतलब पुत्र से नहीं है कोई पीला काला नहीं तो कोई पीला काला नहीं ग्राफ यह बन जाएगा चाहो तो इस तरह से क्रॉस कर लो ठीक है भाई हमने क्रॉस कर लिया अगरा कुछ काले लाल है अब देखिए काले का लाल से कोई संबंध नहीं होगा क्योंको जब पीले का काले से कोई संबंध नहीं है तो काले का भी लाल से नहीं होगा तो पहला वाला तो क्या कला आगे कह रहा है कि कोई काला पीला नहीं है यह वाली वात सत्य होगी है ना कोई पीला काला नहीं है इस चेट में देखे कि अगरा तो कोई पीला काला नहीं है तो रिवर्ट्स में क्या गोल सकते हैं कि कोई काला पीला नहीं है तो दूसरा वाला क्या होगा इसमें सत्य होगा तो आंसर क्या रहेगा केवल भी रहेगा वहीं यहाँ वाला केस तो बनी नहीं सकता है इसम उपवाक से भी नो का रिलेशन रहेगा, तो पहला वाला गलत हो गया, अब दूसरा वाला क्या करा है कि कोई काला पीला नहीं है, जब उसने बोला कि कोई पीला काला नहीं है, तो दूसरा वाला क्या होगा, दूसरा वाला सत्ते होगा, तो आंसर क्या रहेगा भाईया जिसका भी रहेगा I think लगवग सभी की समझ में आगए होगा पहला पेशन देखिए बड़े ही बेसिक से पढ़ा रहा हूं इसलिए जो इस्टूएंट अभी भी पैन पेपर साथ में नहीं लेकि पेठे वह भाई यह बैट जाओ पैन पेपर लेके रहोगे तो अच्छा रहेगा ग् कि हमारी आफ्टरनून में भी क्लास होती है और इवनिंग में भी 4-5 क्लास होती है उसका लिंक में टेलीगरम ग्रॉप पे सेंड करते ता हूं इसलिए जो इस्टूएंट फस्टे हमारी क्लास देख रहे है वह हमारा टेलीगरम ग्रॉप जरूल जोइन करें ठीक है वह है पहला वाला प्रिशन लवक सभी की समझ में आ गया हुगा अगले प्रिशन की ओर भड़ते हैं जल्दी से कुशन नम्मर सेकंड देखिए क्या कह रहा है सभी मानव इंसान है कुछ इंसान नेता है और कोई नेता मंतरी नहीं है तो निसकर्स रूप में क्या कह रहा है कुछ इस तरह से आपके लिए रिकॉर्ड करूं ताकि आपको यह ना लगे कि सर आपके वर खुद में बढ़ाये जा रहे हैं आपने ना तो ग्राफ बनाने का टाइम दिया और ना ही प्रिशन को हलकनने का समय दिया यह दिया मेरी क्लास को भी प्रिमिट चलना है दी इस क्लास को अब इसका रिकॉर्ड लेक्चर देखेंगे तब भी आप बिना प्ले पूरी क्लास को रिवाइस कर सकते हैं ठीक है क्यों मैं इतना ही समय देता हूं जितने समय में आप ग्राफ बनाकर उसको सॉल्व कर सकते हैं ठीक है बहिए यह यह मेरी कोशिश यही रहती है कि आपको इतना समय दिया जाए कि आपका घ्राफ भी बन जाए और आपका आंसर भी आ जाए ठीक है ज्यादा समय देकर क्या फायदा देखी दिबना रेते हैं शवी मानव इंसान है कुछ इंसान है कुछ इंसान होगा है हुमारे नीता ऐरो कर आ लिए बताये थैं आ डिकलासς ऑडे यही बना होगा लगो उम्मीद करता हूँ आप सभी का पर देखी मुझे बड़ा अच्छा लगा कुछ स्टूडेंट ने जो मैंने कहा था उसको वाक्री में सीएसल लिया उन्होंने मेरे को डेवन तो आय थीं कितनी स्टूडेंट का रप्लाई नहीं आया था बट डे टू क मैं क्लास स्टूडेंट ने बटाया कि ऐसी दिए क्लास कोई न diarrh client है कि की नेता माना में अब देखे नेता का मानव से कोई संब्द नहीं है तो पहला बाला हो जाएगा गलत दूसरा गरा कुछ मंतरी इंसान है अब देखे मंतरी का नेता से नो का रिलेशन है लेकर मंतरी का इंसान से भी कोई relation होगा या नहीं होगा कह नहीं सकते, देखे सकते वली किस नहीं आया है, possibility नहीं है, मैंने बताया था, when diagram से पढ़ने का benefit है, अगर मंत्री का इंसान से कोई संबंध नहीं है, तो तुरंट cancel कर देंगे, तो subject पेडिकेट तो से में नहीं, तो याकनियम तो मन किस सर कुछ मंत्री इंसान हो सकते हैं, सकते हैं तो फिर वो possibility में जाएगा, अगर उसने बूला कुछ मंत्री इंसान है, इसके लिए ग्राफ ये बनना चाहिए था, लेकिन ऐसा कहीं graph है, मंत्री का इंसान से relation है, नहीं है, तो तुरंट कर दो, when diagram का benefit था, जो आपको graph में द ऌपड़े हमारे उनी हैं, फिर करहा सभी लाल पत्तर है, फिर करहा कोई कबड़ा लाल लही है, ठीक है भईवाया, धिहान से बनाईएगा, हर प्रिशन, एक-एक प्रिशन भाहत अच्छा है, ठीक है, उसको ध्यान से करें, यदि कहीं पर कोई गल्ती है, यदि आपको लग यसी कि मुझे लगा कि जब मैंने day one वाली वीडियो देखी मुझे लगा कि वो option आपको c tick करवाना था वट मैंने d tick करवा दिया है तो मैंने उसे खुट admit करा और आप सभी को बताया कि भईया उसको आप c कर लिया ठीक है मतलग नहीं वाला कर लिया है मैंने वो दोरों yes में कर सब्सक्राइब करेंगे आपको इस तरह से कराऊंगा कि आप बोलेंगे सार अगर आपने पहले पढ़ा होता तो हमारा कंफूजन ही रहे था ठीक है चलिए इसका ग्राफ बना लेते हैं कि अगरा सभी कपड़े उनी है कि आपको एजली अच्छे से समझ में हैं सभी कि अदर का फाल पत्थर का है मिद्था कि अछी ऑन्दर वालों की रिलेशन हैं और वालों की पत्थरya बाहर वालों को उनी पत्थर यह?... कोई पत्थर उनी नहीं है यह सत्त हो जाएगा इसका मतले भी क्या है या वाला किसा आ गया उनी पत्थर पत्थर उनी कुछ और कोई नहीं इसका मतलब इसका दूसर डागराम ऐसे बन सकता है समझेए लाल पत्थर आगे उसने बोला था कपड़े और उनी अब यह हमने उनी ऐसे लिए अब देखिए कपड़े और लाल में अभी भी no correlation है कपड़े और लाल में तो अभी भी no correlation रहा ना लेकिन इसका मतलब क्या यह दोनों यह डागराम हमारी इस पर बेज़ड है conclusion पर तो इसका answer क्या बन जाएगा या पहला या दूसरा क्योंको उनी और पत्थर है पत्थर है उनी है तो answer के देखिए सकते हैं डी दे सकते हैं क्योंको इससे हमारा अंदर वाल रिलेशन चेंज नहीं हुआ अभी भी लाल और कपड़े में नो का रिलेशन है जो उसने बोला था लेकिन हम उनी को पत्थर मना सकते हैं पत्थर को नहीं बना सकते हैं इसका मतलब पहले इन पहला या दूसरी निसक्रश्में से कोई एक सत होगा क्यों को यह सत्ते हैं फिर यह गलत हो जाएगा तो यह आंसर कहा रहेगा थड़का या रहेगा जो मैंने आपको डेवन डेटू पढ़ाया था उसको भी याद रखना है डेटू मैंने आपको यही तो बताया था कि सम और नो का रिलेशन हो सब्जर्ट पेडिकेट से कोई बोतल इंक नहीं है और सभी ग्लास बोतल हैं ग्राफ को इस तरह से बनाएगा कि बाद में ग्लास के अंदर बोतल एड़जस्ट हो जाए यह मैंने आपको हिंट दे दिये अदरवाइस इसका ग्राफ बनेगा नहीं आपसे हाँ भाईया और जितनी वी स्टूइट हमारे साथ मिट में जड़े हुए है शेशन को लाइक एड़ जरूर करें और जो स्टूइट क्लास देखके चले आते हैं लाइक नहीं करते हैं भाईया मैंने क्या बताया था हर व्यक्ति को अपना कार करना चाहिए मेरा कार नहीं आ आप मैं आपको पड़ा रहा हूं ना अने चैनल पर मैंने आपसे और कुछ तो इसके बदले में कहा नहीं है मैंने बस यही तो कहा है कि मेरी क्लास को लाइक और शेयर करें बस मुझे इतना ही आप से बढ़ट चाहिए ठीक है और तो मैंने यह तो बोला नहीं बहाई एक द कर सकते हैं आपके जितने भी गुरॉप है समय शेयर करें स्टूट को बताइए कि मॉनिंग नाए नहीं हम सर बिल्कुल फ्री पढ़ाती है यूटिब पर कोई चार्ज नहीं है उसका ठीक है और हाँ यदि आप मेरे साथ जोड़ना चाहते है यदि आप सब्सक्रिप्शन को गायड करता हूं कुछ स्टूट एले करां पराकर डिसकस भी करते हैं कि सर हमारा कुछ स्टूटेंट है मेरे को अपने राइटिंग मतलब आंसर राइटिंग के इमेजेस भी सका है करके सेंड करनी थी मैंने उनको यह बताया कि मैट आपका यह पॉइंट गलता है यह कुछ पयन पेपर हैं कि कुछ पैपर इंक हैं कोई बोतल इंक नहीं अब देखे ध्यान से कोई बोतल इंक नहीं तो भी बना लिया और सभी ग्लास बोतल हैं मैंने पहले हिंट दे दी थी कि glass के लिए जगे रखना bottle के अंदर वैसे glass bottle के अंदर नहीं आ सकती है ठीक है bottle glass के अंदर आ सकती है थोड़ी सी तो इसको आपको धिहान रखना है इसको आपको बनाना इस प्रकाड से अब देखते हैं कि सभी इंक्पैन हैं अब देखे सभी वाला केस तो मनीड है सकता सभी इंक पैन है यह तो गलत हो गया अब अब देखी पेपर बोतोल हो सकती है पेपर यहार बोता रे रहा नहीं यहां नहीं गहरा कुछ paper, bottle है, paper ये रहे, bottle ये रहे, नहीं बन सकता, सब मामना पूछी नहीं है, general में गलत हो जाएगा, ठीक है, उसने बोला, कोई glass ink नहीं है, कोई glass ink नहीं है, इसका मतलब ये सत्य होगा, क्योंको bottle का ink से no relation है, तो glass का भी ink से no का relation होगा, यह मैंने example में आपको बताया था ठीक है तो answer के आ जाएगा question number 4 का third आ जाएगा मतलब केवल तीसरा वाला सत्य है यहां तक की बात लगबक सभी के समझ में आ गई होगी मैं उमीद करता हूँ आप सभी से है न चलिए अगले question की बढ़ते हैं graph बिल्कुल simple app कुछ pen paper है कुछ paper ink है कोई bottle ink नहीं है और सभी glass bottle है ठीक है यह इसका graph बनेगा आज भी आपको यही करना है class complete होने के बाद मैं 12 मैंसे कितने question ठीक जाते है ठीक है इसको आप मुझे send करते तो मुझे बढ़ अच्छा लगता है तो देखकर कि आपके बारे question गए है 11 गए है 10 गए है accuracy 90% की आ रही है चलिए question number 5 बना लिए जल्दी से क्या करा है ठीक है बैया सभी लड़के सुन्दर है बड़ी अच्छी बात है सभी लड़की जज़ है यह और भी अच्छी बात है सभी लड़के सुन्दर है यह अच्छी बात है लेकिन सभी लड़की ज़ज़ है और भी अच्छी बात है कोई सुन्दर जज़ नहीं है मतलब कोई सुन्दर जज़ नहीं है तो बनाईए इसका graph जल्दी से फिर देखते हैं कि वो आपसे क्या पूछ रहा है कि आप सीखें या ना सीखें तो जो स्टूडेंट आज ही हमारी क्लास में चुड़े है उनका ये अदायत तो है कि भाई यह पहली और दूसरी वीडिये देख लो यूट्यूब पर पढ़ी है फ्री है कोई चार्ज नहीं है इतना मेरा चार्ज है कि उसको शेर करना है यह बहुसक्ते है आप अपरते चुलूप से हमसे क्या कहते हैं कि लाइक और अच्छी रिजनिक पढ़ाते हैं वह था आता है आप जाने कि अच्छा पढ़ाता या नहीं पढ़ाता हUNG पहले ये कोशन नमबर फाइब जल्दी से बना लीजे भाईया चलिए मैं इसका गराब बना देता हूँ उसने बुला सभी लड़के सुन्दर है सभी लड़के सुन्दर है ये यहाँ पर आ चुके हैं बिलकुल अच्छी बात है भाईया अब सभी लड़की जज है अरे ये भी अच्छी बात है भाईया मैंला सभस्ति देखरना है सभी लड़की जज हो गई हमारी आगे कि कहा रहा कोई सुन्दर जज नहीं अब देखिए सुन्दर और जज का बहार का इतनो नहों का nookal relation बन गया इसका द्यान दग ना वहिए अगर सुन्दर और जज का nookal relation नहीं होगा क्या कही रहा है कुछ जज लड़की है देखिए पेंट चेंज कर लेते है ताकि आपको easily संध में आए कुछ ज़ज लड़की है आउट साइड से इंसाड आएंगे तो सत्य है कुछ ज़ज लड़की है बिल्कुल सत्य है आगे करा कोई लड़की लड़का नहीं है अब देखिए सुन्दर का जिस से नो का रिलेशन है तो लड़की का भी लड़के से नो का रिलेशन होगा इसका म कोई BD नहीं है, तो निसकर सुरूप में हम ये बूल सकते हैं कि कोई A C नहीं है, सत्य होगा, वही बात क्या रहा है, कोई लड़की लड़का नहीं है, ये वाली बात सत्य है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा, पहला तता दूसरा दौन सत्य है, कोई लड़ का जिससे नो का रिलेशन होगा नहीं का होगा I think question number five है सभी के समझ में आ गया होगा चलिए अगले पिशन की और बढ़ते हैं question number six यह रहा आपके सामने देखे क्या करा है सभी कमरे बड़े हैं all rooms are big कुछ kitchen modular है कुछ kitchen चलती है न modular फिरेज अंदर कर दिया चिमनी लगा दी microwave दीवाल में fit कर दिया glass bottle कुछ नहीं देखता वो modular कहलाती है न तो कि अगर आए कोई bathroom modular नहीं है बात्रूम उनके साधा है ठीक है तो उसकी क्यादार पर दो निसकर्स है लगवक से भी को पता होगा modular चल रहा है ठीक है चलिए तो जल्दी से देख लीजिए लेकिन उसमें समस्या भी रहती है जलते समयाग लग गई पूरा लगड़ी का सामान जल गया पीछे से है ना तो उपी नहीं अच्छी लगती है या फिर kitchen model में फिक्स करवा दिया पीछे इतनी एट होई कि इसन फट गया किसी दिन ऐसा सोचना नहीं चाहिए लेकिन इस पेस होना चाहिए या तो ventilation के लिए इसलिए जो तरीका है वही उसको किकार किया या तो ज्यादा अच्छा लगता है या फिर सेफटी प्रॉपर सेफटी होनी चाहिए है ना पॉस्चन नमबर से जल्दी से मना लीजिए क्या कहरा भी यह सभी कमरे बढ़े हैं कुछ kitchen model रहें और कोई बात रहे मॉड सभी कमरे क्या है बड़े हैं तो कमरे के उपर आगए बड़े यह वल एक शब्द है यह कुछ kitchen model है कुछ kitchen क्या है model और क्या करा कोई bathroom model नहीं अब देखिए कोई bathroom model नहीं तो bathroom बिलकुल अलग बन जाएगा क्योंको bathroom का उपर कोई संबन नहीं है यह बन जाएगा कुछ कमरे बड़े हैं बिलकुल ठीक है कुछ kitchen model है यह भी ठीक है यह kitchen आ गया मॉडूर आ गया आगए उसने गोला कोई bathroom model नहीं है यह बन गया अब कहरा कुछ bathroom बड़े है अब देखिए bathroom का बड़े से कोई relation ही नहीं है bathroom का बड़े है bathroom एरा तो पहला बाला तो होगया गलत दूसरावाला उसने कुछ सब्सक्राइब सकते होगा तो आएगा के बलड़ीर आएगा पहला वाला तो इसलिए नहीं बन सकता क्योंको बात्रूम का बड़ी से को रिलेशन है नहीं है पता ही नहीं है उसका तो रिलेशन ही नहीं है इसका मतलब कमरा केवल बढ़ा था ही उसने बूला था लेकिन हम यह नहीं बूल सकते कि कोई बात्रूम बढ़ा है कोई बात्रूम बड़ा है या नहीं यह को उसका कोई relation नहीं आया वह भी सकता है नहीं भी हो सकता है सकता लगा नहीं सकते किया को possibility नहीं है कि वह general case है इसलिए कुछ bathroom बड़ी है क्या हो जाएगा सत्य हो जाएगा दूसरा सत्य हो जाएगा कोई kitchen bathroom नहीं है क्योंको सभी मॉडूलर कोई मॉडूलर बात्रूम नहीं तो आंसर क्या हो जाएगा सेकेंड वाला सत्य होगा कोश्चन नमबर सेक्स लवक सभी की समझ में आ गया होगा जल्दी से बना लीजिए आपको लगता होगा कोश्चन आप सलो सलो कराते हैं फिर आप स्पीड बढ़ करा दिया आट लास्ट के पंदेवन में कोश्चन करा है मैंने चार तो वो लॉस होगा ना इसी लिए लेकिन आपको ऐसा भी नहीं लगए कि करें सर्स्टार्डिंग में आपने बहुत दीरे पढ़ाया और लास्ट में आपने बहुत इस प्रिम में कराया मैं हर को मतलब शी लिए लिखना जोंत हो प्रिए्ट लिए का प्रिश्णित का प्रियास करें एक मिने सामय इसे लिए देता हूं कि ग्राफ को ट्रॉट को और मैं लगए जिस में नहीं पतरा थो यदि आपने day one और day two की class ली थी तो आज की class तो बहुत अच्छी रहेगी लग रही होगी reason क्योंकि आज हमने केबल एक no वाला point add कर लिया बाकि सब वही पढ़ रहे है आईतार और वाला वही चल रहा है और वही बन रहा है न केबल no वाला की side कर लिया है और लेकिन आपने देखा होगा लगबंग मैंने प्रयास ही कर रहा है कि हर प्रिश्ण में आपको no की तरफ लेके गया हूँ तो जल्दी से देख लिजे क्या खहरा है वह आपसे सभी road सड़क है कोई road बड़ी नहीं है और सभी train बड़ी है आइ थिंग लवक सभी ने इसका graph बना लिया होगा चलिए मैं इसको draw कर देता हूं कुछ road सड़क है road के लिए आ लिख ले सभी सभी roads के सड़क है कोई road बड़ी नहीं है कोई road बड़ी नहीं है कोई road बड़ी नहीं है और सभी train बड़ी है कि ये इसके इंदरा जाएगा कैसे बनेगा graph ठीक है road का relation है road का no का relation है बड़ी से सड़क का नहीं है कोई train road नहीं है, कोई train road नहीं सकते है, यदि कोई road बड़ी नहीं है, तो कोई भी train road नहीं होगी, क्योंकि train road बड़ी के अंदर है, तो पहला वाला तो सकते होगी है, फिर से देखें समझे, उसने बोला कि सभी road सड़क है, सभी road सड़क है, ठीक है, फिर उसने बोला कोई road गठाई लेगा कुछ बड़ी सडक है अब बड़ी का सडक से कोई रिलेशन नहीं ग़लत हो गया कि की कुछ सडक सब्सक्राइब तो आंसर क्या आएगा पहला तता तीसरा आएगा दी आएगा बनाया मीरा तो ऐसा नहीं बना है या आपने इसे ऐसे कैसे बना दीए तो आप उसे टेलीग्राम पर पूस्ट कर सकते हैं देखे चलिए अगला प्रिशन देख लेते हैं भाई या कुछ नमबर एक जल्दी से कुछ किताब कॉंपी हैं कोई कॉंपी पैन नहीं है और कुछ पैन मारकर हैं देखे भई ये किताब कॉंपी पैन और मारकर इन तीनों को बड़ा ही अच्छा संबन्द है ये तो आप प्रिशन बनाई है अब तक मैं आपको बताता हूं कॉंपी और पैन पर आप पढ़ते ह हैं और marker से अध्यापक पढ़ाते हैं आप वो marker digital marker में चेंज हो गया उसे डिजिटल पैन बोल सकते है कि कपी पैन और marker इन तीनों के संब्सक्राइब एक विद्धियरती का भविष्त संवर्था है ठीक है और एक आपका Blackboard Blackboard भी भी whiteboard में convert हो गया है लगवक blackboard जो थे whiteboard बन चुका है अब लगवक हर जग है ताकि आपके like and shade से ज्यादा स्टूर्ड हमारे साथ जुड़ें चलिए मैं इसका भी ग्राफ बना देदा हम क्या गारा कुछ किताब कॉपी है कुछ किताब कॉपी है बना लो कॉपी के लिए सी लिख लो कोई कॉपी पेन नहीं कोई कॉपी पेन नहीं और कुछ पैन मारकर है कुछ पैन मारकर है मारकर का है अब लिख बन जाएगा भई यह ग्राफ बना दो ना तो हंटर्ट परसंट हर स्टूडेंट को आ गया होगा मैंने बना बताया है इतनी सरल विदी से कि कि किसी का कोई गलत नहीं हो सकता आप देखे क्या कर रहा है कुछ किताब का पैन है किता और कुछ पैन मारकर है ठीक है यह भी बन गया अब किरा कुछ किताब पैन है देखे किताब यह रही और पैन यह रही कोई रिलेशन नहीं होगा डारेट गलत हो गया आगर इसनों बोला कुछ मारकर का कॉपी है मारकर का कॉपी से कोई संब्द नहीं होगा है ना सकते नहीं बूल सकते दिया बूलो सर इसकर आगर हम तो ऐसे बनाएंगे तो फिर वो possibility case में चला जाएगा तो answer का बजाएगा C वो यह अनुसरा नहीं करता ठीक है भई या समझ में आगे है सभी के question number 8 चलिए in actual question देख लेते question number 9 देखे कि अगरा सभी पुस्तक पीली है all books are yellow सभी pen उपयोगी है all pen are useful और कुछ pen पीली है some pen are yellow तो उसी के आदरपन discuss क्या है कुछ उपयोगी पुस्तक है some useful are books कुछ पैन पुस्तक है some pen are books और कुछ उपयोगी पीली है some useful are books some useful are yellow ठीक है भाईया इसके लिए आपको यह बनाना है जल्दी से इसको बना लीजिए question number 9 को फिर आगे भढ़ते हैं और आप सभी को पता है कि unacademy learning app पर मैं पंगज अगरवाल आपका reasoning guru di part start कर चुका हूँ उसमें आज six part रहेगा five part हमने almost complete कर ली है ठीक है भाईया तो उस class को भी आप जरूर नहीं यदि आपको लगता है कि आपको di नहीं आती बिल्कुल basic से start किये पहले मैंने दो class उसमें language की questions की कराएं दी फिर third fourth part और fifth part से हमने calculation basic start कर दे जिए table form के di होती है फिर दीरी दीरी को से अब graph form में convert कर देंगी ठीक है तो question number nine का graph लगवक सभी ने बना लिया होगा मेरी उम्मीत तो यही है ना जोको साधरन प्रिश्ण है ज्यादा कठिन प्रिश्ण नहीं है अब इस point पर आकर तो लगवक हर विद्यारती है प्रकार के graph बनाना तो लगव सभी pen उपियोगी है लिंक नहीं करेगा छोड़ दो कुछ pen पीली है और सभी pen उपियोगी है तो यह graph ऐसे बन जाएगा इसका उपियोगी मतलब useful ठीक है अब क्या करा कुछ उपियोगी पुस्तक है अब देखिए मैं change कर लेता हूँ pen ताकि आपको समझा सकूँ कुछ उप उपियोगी यहां पर खतम होगा पुस्तक उपर है तो पहला वाला हो जाएगा गलत दूसरा वाला उसने गोला कुछ pen पुस्तक है पुस्तक यहां पर है pen यहां पर है pen का पुस्तक से कोई संब्द नहीं यह भी गलत हो गया अब तीसरा वाला उसने गोला कुछ उपियोगी यहां पर कट कर रहा है कि देखिए यह मैंने आपको डेवन डेवन क्लास में बताया था तो तीसा वाला सही होगा तो आंसर क्या हो जाएगा केबल थाड हो जाएगा मेरी कोशिश ही रहती है नया सिखाने के साथ साथ यही चेक कर लूँ यही भी पता दूँ कि पिछला जो पढ़ाया वो भूलतों नहीं गए हो लगवग अगर देखोगे तो इससे मिलता जूलता हमने कोशन वराया था कुछ पूस्तक पेड़ है कोई कुछ आपके फिर इसी कोशन था उसका ग्राफ लगवक सिमिलर यही बनाता है ना वही आप तो इसलिए मेरी कोशिश ही रहती है कि मैं पिछला आपके साथ नए के साथ में जोड़ दूँ ताकि आपको कोई भी समस्या ना रहे चलिए अगले प्रेशन की वह बढ़ते हैं देखिए क्या कह रहा है कोई मेज टेबल नहीं है देखिए पहला इस ट्रीम में लोग बोल दिया कोई मेज टेबल नहीं है कुछ कुरसी टेबल है क्वेशन नम्बर 10 जल्दी से बनाईए क्या कहा रहा है आप सभी से वह कोई मेज टेबल नहीं है कुछ कुरसी टेबल है इसकर्स में करा सभी टेबल मेज नहीं है देखिए सभी टेबल मेज नहीं है और दूसरा कहा रहा है कि सभी कुरसी टेबल है लगबग बन क्या होगा मैं पता देता हूँ कोई मेज टेवल नहीं है कोई मेज टेवल नहीं है ये बन जाएगा और सभी कुरसी टेवल है तो कुरसी को यहां रखने टेवल के अंदर ये ग्राफ आएगा इसका है ना भईया ग्राफ तो यह बनेगा अब क्या गरा सभी टेवल मेज नहीं है सभी टेवल मेज नहीं है अगर कोई मेज टेवल नहीं तो रवर्ट में बोल सकते हैं कि सभी टेवल मेज नहीं है तो फर्स्ट वाला सकते है के दूसरा वालाह कि सभी कुर्सी टेबल है, सभी कुर्सी टेबल नहीं हुवसकती, कुछ, सॉरी, उसना बोला Aunt ,कुछ कुर्सी टेबल है, एक मिनाट एक मिलिट और कि मैं ने graph. ठोड़ा एक चेंज पर देता हूं, ये बुछ जो हेवाली है तो मेरे मैं मैं चैनल ह्यूं। उस दिन में यह को था भाई mistake में यह बता गया था कि डी वाला टेक बनेगा outside से inside आते हैं तो all वाला case रहेगा ठीक है बट outside से inside आएंगे तो always some वाला case रहेगा ठीक है भाई या तो question number 10 लगवक सभी की clear होगा होगा चलिए अगले question की और भढ़ते हैं जल्दी से देख लेते ह रहा है तो आज आप जब class complete होगी तो आप no वाले question लगा लेंगे bookman को solve कर लीजेगा ठीक है कोई doubt वाली बात नहीं है कथन कोई मोती हरा नहीं है दूसरा कि सभी सीप मोती है निसकर्स रूप में क्या करा कि सभी सीप हरे हैं तो दूसरा करा कि कुछ मोती सीप हैं जल्दी से बना लीजे question number लेवे कोई मोती हरा नहीं है देगे कोई मोती हरा नहीं है ठीक है आप कहरा है कि सभी सीप मोती हैं सभी सीप मोती हैं पर ग्राफ ऐसे बनेगा कोई मोती हरा नहीं है और सभी सीप मोती हैं निसकर देखिए, सभी सीप हरे हैं, सभी शीप हरे हैं, यह तो गलत है, शीप हरे होई नहीं सकते, और कुछ मोती सीप हैं, यह सकते हैं, तो के बल सेकेंड आएगा, देखिए, सभी शीप हरे हैं, यह तो बनी नहीं सकता, क्योंको सभी शीप मोती के अंदर कोई मोती हरा नही है जब ओल डेड़ी यहाँ पर नू का रिलेशन है तो सम का रिलेशन तो बनी नहीं सकता ना हरी और शीप में तो कोशन पिर निसकर्स में करा कि सभी सी भरे हैं सी भरे होई नहीं सकते गलत है इसका उतलब गलत बात कर रहा है गलत बात है करनी चाहिए ना तो कोशन on व्हाँ सभी की समझ में आ गया चलिए अगले प्रश्न की ःपड़ते हैं कर देखें भाई या कोशन अमभर ट्व्य बढ़े ही अच्छा कोश्चन है सभी टोवल वाइट है को कोई वाइट पिंक नहीं है और सभी पिंक प्लास्टिक है कर प्लास्टिक है टोवल भी हागया वाइड भी आ गया पिंक भी आ गया प्लास्टिक भी आ गया तीन कथन पर दो निसकर्थ हैं तो जल्दी से question number 12 को arrange कर लीजिए I think यह आपका अंतिम प्रिशन होगा जहां तक मेरे को memorize है 12 question की sheet है इसमें ठीक है चलिए तो जल्दी से इसको बना लीजिए और जो भी स्टूडेंट हमारे साथ अंतिम तक जोड़े हैं जिनने पूरे question की हैं वह जरूर बताइएगा कि out of कितने जाते हैं उनके 12 में से 12 है 11 12 है 10 12 है ठीक है भाई या जब आप send करते हैं तो देखकर बड़ा अच्छा लगता है कि जो पढ़ाया हुआ जो मेहनत आप पर करी जा रही है की जा रही है सही जा रही है सही दिशा में जा रही है क्योंको 12 में से 12 स्टूडेंट काफी स्टूडेंट ने आंसर्स ठीक करें थे सेकेंड क्लास में डेवन में तो लगो कि स्टूडेंट ने रेस्पोंस या तो भूल गई या उन्होंने करा नहीं तो चलिए question number 12 जल्दी से देख लेत हैं और सभी पिंक प्लास्टिक हैं तो यह ऐसे आएगा प्लास्टिक उपर आएगा तो यह इसका ग्राफ बन जाएगा अब ध्यान नकिएगा अंदर वाल यह का no correlation है ना इसका no correlation है इसकर्स रूप में क्या करा कुछ पिंक टॉबल है आप देखे पिंक का टॉबल से कोई relation होगा नहीं होगा पिंक का टॉबल से relation नहीं होगा क्यों को इसका no correlation है तो गलत हो गया दूसरा करा सभी यह सब लिग गया से सभी कर लीजिए यह सभी है बेटा जी दूसरा कह रहा है कि सभी plastic pink है सभी plastic pink नहीं हो सकती कुछ plastic तो pink हो सकती है यह वो सभी pink plastic गुलाता ना कि दूसरा वाला भी अमान नहीं है तो answer क्या जाएगा C कोई अनुसरण नहीं करता देखे फिर से देख लीजिए अगर आप सभी टॉवल वाइट है यह बन गया सभी टॉवल वाइट है यह इस तरह से बन जाएगा आगे उसने बोला कोई white pink नहीं है कोई white pink नहीं है और pink ऐसे लिख लीजिए और सभी pink क्या है plastic है तो plastic बहारी तो आएगी इसके लिए आप पहले वाले में कह रहा है कि कुछ pink plastic है pink का plastic से कोई sorry पहला वाला वहसना वहला pink टॉबले कुछ पिंक टॉबले कुछ नहीं मैंत सकते अंदर नहीं जा सकते इस से क्योंको उसना पहली बाहर यहीं रोग दिया है उसना यहीं पर रोग दिया है वह Anda नहीं जाएंग तो फहरे वाला तो गलत हो गया दूसरे गारा सभी plastic पिंग है वह दीखिए कि सभी plastic पिंक नहीं हो सकते कुछ plastic पिंग हो सकती दूसरा बाइब गलत तो आंसर कहा जाएगा हुआ है थीक है भाई या तो चलिए आज हमने पार्ट वन पहले complete कर लिया था पार्ट टू हमने complete कर लिया इसमें हमने question करे थे all or some वाले पार्ट टू में हमने question करे थे और वाले first or second वाले इधर और वाले और पार्ट थ्री में हमने question करे है no वाले अब कल पार्ट फोर आने वाला है आपकल जिसमें हम question करेंगे possibility वाली ठीक है भईया तो इस प्रकार से चारों पार्ट आपके संपन्न हो जाएंगे फिर आप slugs में अच्छे से कर पाएंगे देखे जो विद्ध्यारती अभी तक telegram group join नहीं करें है मारा वो जल्दी से join करें हो है यह वीडियो की description में आपको link मिल जाएगा ठीक है और इदि आपको अने अकड़ी में कहीं ही कोड़ अप्लाई करना तो भई आप अप्लाई करेंगे पी जिरो में से आपको 10% का additional off मिलेगा तो तो मुझे motivation मिलेगी ठीक है